हेलो फ्रेंड्स माई नेम इस रिंकू वेलकम टू स्टड़ी इंसाइडर अज आप इस वीडियो दे विच गल करांगे मास्टर केडर 2020 दे एक्जाम दे लई जो कमिस्टरी दा सब्जेक्ट है उसदे ही कुछ कोश्चन अनू अपा इस वीडियो दे विच डिसकस करांगे गए लए याँ नोुआ अनूउस्मेंट नहीं हुई बट हे ईग्जाम जneath बहुत जल्द होएगा ता तुसी इस दी जुरूर प्रेपरेशन कार सकते हो अच्छे टांग दिनाल ता जिस दे भीच आपा मास्ट केडर दा लास्ट येर पैंती ब्यासी दा एक्जाम नूँ अपा इस भीट दे भीचे डिसकस करांगे कुछ कोश्चन नूँ डिसकस करांगे इस दे भीच अपनी वीडियो नूँ शुरू कर दिया सब तो पहला अपना कोश्चन है जो ला अफ रेसिप्रोकल प्रपोशन है वो किस चीज दे लही डेटर्माइंड करन दे लही उसनों यूस किता जानद है ठीक है ता तुसी इसनों इंगलिश दे भीच भी देख सकते हो जो पंजाबी वीच कर देने हो पंजाबी दे भीच भी है अवेलबल है सकनिया है मतलब इस-धीड दीफिनिशन किए तजम्हीं के तुसी देख सकते हो जो लाफरस्ट कुछा प्रपोशन नू लाफरε ===uce लिए ने नाम नाव भी जानश जाना जाना है separately react with the same weight of third element ठीक है दो weight ले रहे हूं किसे भी दो element दे ठीक है अलग-अलग element लेके जो तुसी उसनों react करवाने हो किसे separately with the same weight एकको जैसे mass दा कोई third element मतलब same element लेना third ठीक है और also the weight of these elements उसे दा ही weight रहेगा which react with the same each other जो दो हो एक दूसरे नल react कर देने जा कहल सकते हैं simple multiple होगा उन्हां दोना दा तुसी उसनों समझे के में सकते हो इस बहुत ही simple एक तरह दा ला बोल सकते हैं जिस दे विचे की है जो उन्हां दी weight दी जो proportion है जो उन्हां दी ratio लई जान दी है उन्हां दी विच ही correlation देता गया है जो दो कोई दो element अलग अलग element दा weight ने जो एक सेम element दे नाल दोनों react कर देने ता जो दो आपा उन्हां दोने जो different element दी ratio लेके ठीक है ता जिमें आपा example लेने है कोई A element है ठीक है जो दो हो C element दे नाल रेक्ट कर दे है ता मनलों एक D element त्यार हो जानदा है ठीक है बना रहेने ठीक है ता इते दो element लाएने A ते B जो एक third same weight of third element देना रेक्ट करके अलग अलग की बना रहेने product बना रहेने यह तो आपा गालग किती जाओगी हो ना कि जदो तुसी A ते B दी खुद दी ratio लई जाओगी इनना दोना ही equation दे विच्चों A अते B दी ratio जदो अपा कड़ना है किन्नी है मनलो हो X है ठीक है जिमें के तो नो इते दखाया गया है A ते B दी खुद दी ratio किन्नी है X है ते जदो A किसदा simple multiple होगी जदो तुसी A अते B नो खुद नो दोना दा मतलब रेक्ट करवाऊंगे जदो उस time इनना दी ratio आओगी ख होनगे एक दूसरे दे simple multiple होनगे जिमें के मनलो X दो है ता Y चार भी हो सकता है छे भी हो सकता है इसे तरह जे X एक है ता Y कुछ भी हो सकता है एक भी हो सकता है दो भी हो सकता है तो मतलब एक दूसरे दे की होनगे multiple होनगे है X Y दा की होएगा multiple होनगे जा तुसी कह सकते एक दूसरे नाल की करनेगे रियक्ट करके कोई नमा परड़क्ट बना सकते ने ता एक की कहनदा है लाउफ रहसी प्रोकल प्रपोशन कहनदा है यह नो तुसी एक होर ठीक है एक्जामपल दी रूप दे विचे भी तुसी समझ सकते हो जिम्हें आप थो नो दूसरी एक्जामपल दिखाई जा रही है जिए लाउफ रहसी प्रोकल प्रोपोशन नों समझाया गया है जो तुस्से इते ट्रेंगल देख रहे हो इधे वचे कि एक सलफर एलिमेंट है ठीक है जो के हाइड्रोजन देनाल मिलके की बना रहे है है एच टू एस बना रहे है इसे तरह जो दो अला प्रेंगल देखाया गया है तुसी इसनों उस जो पहला लिए घ्जाम्पल देनाला कम्पेर करके समझ सकते हो जो अपका एक एस अते एच नू रेक्ट करवाया है ता अपने को लेए इस कोई डी ऐलिमेंट बने या है एच टू एस जो आपका बी आते एनू मिलाया है एस अते ओनू ता पड़ने को लिए एलिमेंट बने है एसो टू ठीक है ता हुन अपा इना दोना दी रेशो लेनी है जमेके थोन नू रेशो दखाई गई है पहला एच टू एस दी रेशो दखाई को कि नी आगी एक रेशो सोल आगी क्योंकि नदे वेट किनना एच दा अक्सिजन नू रेच्ट करवाया ता उनना दी रेशो किननी आगी एक रेशो एक आगी क्योंकि सलफर दा वेट भी बतती है ते दो अक्सिजन दा वेट भी बतती है क्योंकि एक उक्सिजन दा वेट सोला होंदा है ता इसे तरह जो दोना नू रेच्ट करवाया मतलब दोन इन्हों अपने रेच्ट करवा रहे सी, क्योंकि अन्हां दोना दी रेचो लेनी है, ता ज़ो दोना दी रेच्ट करवा के की बने या? H2S बने ए प्लस B बन गया है H2S ता जोदो ए दी रेशो लाओंगे किन्नी आ जोगी एक रेशो अठा हुण जोदो दोने रेशा नों तुसी खुद दी रेशो लाओगे जा तुसी इन्हानों मल्टिपल करोगे जो जान आदे विचो कुछ कॉमन कड़ोगे ता इन्हादी ज यह हंगा yeah । म कूर्ण विच्टा नहीं बिचा तुसी तरन कर सकते हैं इसे तरह आपना दूसरा कोश्चन आपा ज्यादा टैम नहीं लैंडे what will be the number of moles of O2 in 1 liter of air containing 21% O2 by volume under standard condition ता इते थो उन्हों कोच्चन की बुच्छे गया ठीक है थो उन्हों 20% oxygen देती है एक लिटर दे वेच ठीक है number of तुसी mole कड़ने है question थोड़ा number of mole कड़ने है 21% थो उन्हों oxygen देती गया ठीक है एक लिटर दे वेचे क्योंगी volume दे भीच देती है एक लिटर volume ले आगया अपना एथे air लईगी है जड़ा volume है ता एथे एक लिटर दे वेचे थो उन्हों 21% oxygen देती गई है ठीक है तुसी की करना है number of mole कड़ने है के में कड़ने है तुसी 21% oxygen है सेंपल जी गळला एक की यह लिटर volume है तो तुसी लिटर नो multiply कर दोंगे 20% ता किन्हीं आ जाओगा 0.21 लिटर ता थुड़ी amount आगी oxygen दी इसे तरह जब पा स्टेंडर कंडेशन दी गळल करिए ता एक मोल गैस दे भीचे ठीक है मतलब एक मोल गैस किन्हीं हुन दी है 24.4 लिटर हुन दी है इस दे भीचे ठीक है नंबर आफ मोल रहेंगे जो गैस दे भीचे 22.4 लिटर हुन दी है या आपनू condition बता है condition कहां दी है STP condition ता इसे तरह जो तो तुसी total number of mole कढ़न होके की कढ़न होगे total number of mole कढ़न होगे ता तुस hack कुछ नहीं करना ता तुसी मεठ total amount है ठीक है total amount किन्य ऐक दे ऐसम नो तुसी divide कर दोंगे 1 far moology गैस देदेना जो तुसी divide करोगे ता तुसी कोल की आजने number of mole आजानेगे 21% oxygen दे बिच ठीक है यह थोटा question हो जागे जो इस दा अंसर आएगा 0.094 sorry 0.009 3 इस दा अंसर आएगा यह थे mistake है 0.009 3 अंसर आएगा 0.009 4 भी कह सकते हो आप्रोक्सीमेट सेम होएगा अंसर ता इस दा अंसर किया जाएगा यह आजाएगा इसनों तुसी नोट कर सकते हो इसे तरह अपना थर्ड कोश्चन है the light test particle is ता सब तो light test particle केड़ा होगा electron होगा proton होगा neutron जा neutron जा alpha particle है यह मैंने जो question सीya इसनों community tab dumping पाया गया रहा सी उथे ज्यादा तर question जो अंसर दितता जाएगा रहा सी वो alpha particle सी बट केड़ा इसनों पूछ थे answer गलत है क्योंकि इस दा अंसर पुछा गया था लाइटेस्ट पार्टिकल जो सब तो हलका पार्टिकल अनुए जड़ा केड़ है ता इते इलेक्ट्राउन इस दा अंसर आएगा क्योंकि इलेक्ट्राउन जो मास होंदा है बहुत ही कट होंदा है किन्ना होंदा है 9.1 गुणा 10 दी पावर मैनस कत्ती किलोग्राम ता इस दा यह की होंदा है मास होंदा है जो कि 10 दी पावर मैनस 31 है बहुत ही कट होईगा है इस तरह जो तो तुसी प्रोट्न दी गल करोंगे 1.6 इंटू 10 टूरेस मैनस 19 एहे इलेक्ट्राउन दो बहुत जादा होंदा है इंटू अब बोल सकते हैं ठारा सो चत्ती गुणा जादा इ सेम होईगा बट यह बोल सकते हो स्वारी न्यूट्राउन दो होईगा 10 टूरेस मैनस 27 ठीक है ता इसे तरह अलफा पार्टिकल देजे पागल करी जो ज्यादा तरह आंसर दे जो एक तरह वोट्स बोल सकते है ज्यादा सीजी दे विच्छ अलफा पार्टिकल दा जो मास आपा किनना होंदा है फोर यूनिट होएगा तब बहुत जादा होएगा इलेक्ट्राउन दे नालो प्रोटों दे नालो तो इस दा आंसर की आएगा एलेक्ट्राउन इसे तरह अपना फोर्स कोचन है वट विल वी दा वेव नंबर ओफ लाइन्स हैविंग दा फ्रिक्वे एग कुछ नहीं है फूर्स कोछन दे विच तो नों सिंपल फार्मूला पता अनँ चाहिए थेगा बेव लेंथ ना विलोसिती आपना फ्रिक्वेंसी अपाननु पता है वेव लेंथ की वी योफ्रिक्वेंसी आपनो पता वेव लेंथ कि योंदे लैमडा लेम्डा इस इक to one point wavelength one point wavelength ता one point wavelength की हो जाएगा frequency upon velocity उस दा उल्ट हो जाएगा है तो थो नहीं ते frequency भी पता है ते थो नो velocity भी पता है जो थे velocity हो अंधिया अगळी है जो ही velocity हो धिया है ये light दी velocity हो तो wave number किन आजाएगा 5 into 10 to raise 16 upon 3 into 10 to raise एट अप्रोक्सिमेट एंसर जी आपा मिलाई ये थे किन आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स इंटु टैंटु रेस एट मीट्र पर मीट्र जो इस दे यूनिट होनगे तो तुछ इस दा अंसर सी लगा सकते हो ता इस दा सी एंसर बलकुल ठीक होएगा इसे तरह आपना फ उसी रियक्ट करवारे हों भट दोना दी जो स्पिन है वो सेम है ता इथे अपनु पतावना चाहिए है जदो कोई दो एटम सेम स्पिन आले एक दूसरे दिन आल रियक्ट कर देने ता उनना दी बॉंडिंग हुंदिया जा नहीं हुंदि उनना दे विच और्बिटल दा ओ बॉंडिंग बॉंडिंग करते है बॉंड नहीं बंदाऊना दे विच उसे तरह ही हुना दे विच और्बिटल ओबरलैप भी नहीं हुंदा ता इस दा अंसर की होएगा सी होएगा ए एंड बी बोथ ता इस दा अंसर की होएगा एंड बी बोथ जिस दे विच की होएगा न अंसर सी होएगा इस तरह तुसी देख सकते हो इसे तरह सिख्स्त कोश्चन देखने हैं अपाज़दा अमंग दा फॉलोइंग ठीक है अमंग दा फॉलोइंग दा मॉलीक्यूल बिद दा हाइस्ट डाइपोल मुवमेंट चीक है इन्हादे विचों सब तो ज्यादा डाइपो मुवमेंट किस दा होवेगा यह अपना कोश्चन है ता सब तो पहला जो थो नूँ फोर दे फोर दित्ते गए ने उन्हादी डाइपोल मुवमेंट कड़न देले थो नू इन्हादी स्ट्रक्चर पताओन चाहिए थिया कि डाइपोल मुवमेंट देली अपनू किस चीज क आप डाइपोल मुवमेंट देखांगे क्योंकि कारबन देते की आजाएगा पार्शिल पोजिटिव चार्ज आजाएगा क्योंकि सी यल दी एलेक्ट्रो नेगटिविटी की यह ज्यादा है ता उसे देते की आजाएगा पार्शिल नेगटिव चार्ज आजाएगा क्योंक आपा दूसरे वल वदी है CH2 CL2 इचे दो क्लोरीन आ जा नहीं है दोना क्लोरीन आ देखते पार्शल नेगेटिव चार्ज पार्शल पोजिटिव चार्ज कार्बन देखते इसे तरह थर्ड दे विच भी तिन क्लोरीन आ जा नहीं है ते C जो अपना जो D है CCL4 कार्बन टेट्रा क्लोराइट दे विच किया जाएगा चार क्लोरीन आ दे ठीक है पार्शल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा जो तुसी नहीं देखो जो पहला कोशन है इस दे विच डायरेक्टर ठीक है CL देवाल है जो डाइबल मुवमेंट है क्योंकि पोजटिव डो नेगेटिव इस दी डिरेक्शन हों दी है ताथ उसी इसनों क्लोरीन तो कार्बन टो लेकि क्लोरीन तक कि इस दी डिरेक्शन रहेगी डाइबल मुवमेंट दी इसे तरह जो दूसरा पॉइंट है इन्हाद जो रिजल्टेंट पेक्टर रहेगा इन्हाद बिजकार रहेगा बिलकुल ताथ जो इस दी डाइबल मुवमेंट इस एक्टली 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 की दी आ जाएगी पहले दी ही आ जाएगी CH3 CL दे तीज आपा गल कर ये थर्ड दी थर्ड दी जो डाइबल मुवमेंट है एक्टा डाइरेक्ट ठीक है जो कारबन तो CL दे बिलकुल डाइरेक्ट है तीक है इसे तरह जो उपर ते नीचे वाले दोने उन्हाद एक्टर रिजल्टेंट पेक्टर आ जाएगा इन दे डाइबल डाइबल हो जाएगी पहले दोनना नलो तीज आपा गल कर ये फोर्थ दी दोनना दा रिजल्टेंट वेक्टर कितर नू रहेगा इन दे डाइबल मुवमेंट रहेगी सब तो ज़्यादा रहेगी क्योंकि इस दे जो कोई हाइडरोजन नहीं है अपना सेबंथ कोईचन आजदा फोरे रेक्शन टू भी स्पोंटेनियस एट ओल टेंपरेचर केड़ी कंडिशन रहेगे थे किसे भी रेक्शन दे स्पोंटेनियस हों दे लई ता डेल्टा जी और डेल्टा एच शुड़ बी नेगेटिव डेल्टा जी और डेल्टा एच शुड़ बी पोजिटिव और ये दोनों जीरो होंगे जा डेल्टा एच लस दन डेल्टा जी होएगा ये थोड़ा इथे कोईचन बांदा जदा फोरे रेक्शन टू भी स्पोंटेनियस एट ओल टेंपरेचर की होएगा जो तुसी डेल्टा जी और डेल्टा एच नो तुसी नेगटिव हो जानगे ता थोड़ी रेक्शन की होएगी स्पोंटेनियस होएगी ये पोजिटिव नहीं होनगे एथे कंडिशन होंदी है जो डेल्टा जी और डेल्टा एच नेगटिव होंदी है ता reaction जो spontaneous होंदी है खुद होंदी है ठीक है ता क्योंकि जो तो delta H तो delta जो G है तो negative होंदा मतलब होंदी है जो तो reaction खुद होंदी है ता reaction sorry जो heat होंदी है वो release होंदी है ता एथे की होएगा एक condition होएगी जो तो है positive होणगी ता मतलब किया है ओ एकतरादी एंडो थर्मीक जो रेक्शन होईगी जैसे नो तुसी फी दाऊंगे उस्तों बाद ही ओ रेक्शन होईगी ता स्पोंटेनिस नहीं होईगी हो ठीक है एकतरादी ता तुसी बोल सकते हो भी आप्शन नहीं होईगा थे C अते D भी बिलकुल नहीं होगा G डेल्टा G अते डेल्टा H 0 होंदा मतलब reaction होई ही नहीं rectifizival ही नहीं है ठीक है ता तुसी अते option की लगाओगे A लगाओगे जो दो मतलब reaction की होईगी exothermik होईगी ता जो energy release होंदी है 8th question तुसी देख सकते है अपना 8th question है master creator 25 यह एक्जाम है तुसी इसनों देख सकते हो पूरा एक्जाम मिलूगा तुसी इस चैनल देते तुसी इसनों जो telegram channel देते जाके भी download कर सकते है तुसी उस channel लों भी जाके subscribe कर सकते हो उस दा link भी तुसी चैनल देतों मिल जाओगा तुसी आपा गलगरी अपने अज दे 8th question दी the heat content of system is called जो heat content होंदे है system दा उसनों की कहा जानदा है एक तरह दे thermodynamics जो physics देवेचे ही पूरा chapter वानदा है पूरी book actually उस देवीचे संनूं समझाया जान दा कि जो heat content होंदे है कि आपा की बोल देया heat content है heat content कैसे भी system होंदे है उसना आपा enthalpy ये बोल देया enthalpy छिए जव Singing delta H दें बापा री प्रेजेंट करती है जिस तरह आपा 7th question देवीच किता थी Δ coloring energy ही विया घीक है जो heat content सी enthalpy सी ठीक है इसे तरह डेल्टा जी की सी gives free energy हो इसे तरह तुसी नों देख साकते हो एस दा right option आ जाएगा एट सदा heat content of system नो enthalpy केहा जान दे इसे तरह जोड़ा अपना 9th question है inversion of cane sugar is represented as c12 h22 o11 दे विचे जो दो तुसी h2 o पौने हो ता दो हो दो दे विचे टुटे जानते है ठीक है एक सक्रोज रहेगा एक गुलूगोज रहेगा c6 h12 o6 c6 h12 o6 यह ता फार्मला बिल्कुल सहीं है बट इना दा नेम रहेगा जो chemical नेम लग लग रहेगा एक दा नेम सक्रोज रहेगा एक नों तुसी fructose बोलोगे ठीक है इस रेक्शन उफ केडी है वह इस रेक्शन है तुसी की बोलोगे फस्ट आउडर, सेकंड आउडर, यूनी मॉलीकृलर, पसडो मॉलीकृलर और नन अफिती है फस्ट आउडर नहीं है पस्डो उनी मॉलीकृलर और सैकंड आउडर और नन अफिती illustrations ये थोड़ी आप्शन ने इन वर्शन हो रही है केन शुगर दी दो दे बिच ठीक है सेम उनना दा फार्मला है तो ये थे वाटर ये बिच पाया जा रहा है ता इस दा अंसर की होएगा ये रेक्शन है किस तरह दे रेक्शन होएगी ये अपने इते कोश्चन बंद है ता जो ये रेक्शन होँदी है जिस दे बिच आपनों पातावनों चाहिएदे है कि जो H2O है ये थी बहुत ज़्यादा ही कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होँदी है एक तरह दे जो कॉंटिटी रहेगी किस दे करके हो रही है C12, H22, O11 जिस करके इसनों की बोल सकते है अपना यूनी मॉलीक्यूलर बोल सकते है जिस तरह के इसनों अपना यूनी मॉलीक्यूलर बोल सकते है क्योंकि H2O दी कंसंट्रेशन आलसो अपना बोल सकते है ठीक है भी एक तरह दी constant होंदी है क्योंकि इस दी मात्रा बहुत जादा होंदी है थोड़ी बहुत ही काटा दी है थोड़ी बहुत ही बात दी है उस दी रहाल कोई इसनो फर्क नहीं पेंदा तो अपा बोल सकते हैं जो इस दी मात्रा बहुत जादा होंदी है सब्सक् Ret अंसर की होएगा? सी होएगा सर्से सब्सक्राइब नोट कर सके अज़ता अपना लस्ट कोचन है उस ते बारे अपना गल कर दे है जो अपना अज़दा लास्ट कोचन है उस देविच किया है rate law for a reaction between the substance a and b थो नूँक rate law दिता गया है rate दिती गई है किसे reaction दी जिस देविच दो substance ने a and b दोना दी जो relation दिता गया है rate is equal to k a the power n b the power m थो नूँ rate of reaction दिता गया बटबिन a and b reaction देविच ठीक है उस दो बाद किये on doubling the concentration of a a दी जो concentration दुसी उसनों double करता halving the concentration of b जो b दी concentration दुसी ने half करता अधिक अर्थिक तरह दिया पाँ बोल सकते है उसनों the ratio बटबिन new rate to the earlier rate of reaction will be new rate किननी है ते जो पहला वाली rate है दोना दी ratio नों तुसी किस तरह represent करोगे ए थोड़ा question है ratio नों ही 10 नहीं 4 option देविचो केड़ी answer है ता विल्कुल सही होएगा ता तुसी simple जी कहला है new ratio लेलो नीचे उस दी earlier जो ratio है उसनों तुसी उस दी नाड़ divide करोगे जो दोना देविचो सब कुछ कट जाएगा ता जो अपने को ले answer आएगा वो नहीं देविचो एक होएगा तो जो new ratio होएगा की होएगी जो एदी concentration double हो जाएगी ता एदी जगापा 2 लिख लांगे इसी तरह बी दी अपने half करती है concentration ता बी दी जगापा B upon 2 लांगे तो जो निच्चे रहेगा निच्चे ता पहला वाली rate है तक निच्चे अपने सेम रखांगी जिम्यापनों जित्ता ग्यासी ता जो टू एदी पावर N करांगे ता टू दी पावर विचो बाहर आ जाएगा ते जो बी अपन 2 है जो 1.2 दी पावर M भी की हो जाएगा बाहर आ जाएगा बाकी सारा कुछ कट जाएगा के दे नाल के कट जाएगा एदी पावर N दे नाल एदी पावर N कट जाएगा ते बी दी पावर M दे नाल बी दी पावर M कट जाएगा ता अंसर किया आए जाएगा टू दी पावर एन अपॉन टू दी पावर एम ता जो इसनों आपका कठा करके लिखांगे ता टू दी पावर एन माइनस एम इस दा अंसर आएगा जित्ते के आपका देख साकते हैं जो डी अप्शन इते राइट होईगी ता एस ही अपने आज दे कोश्चन जिन्नों आपन दी पावर एन मेटिकस दा मिल जाओगा अलदी ना फिजिक्स दाक मिस्चरी दा सारही एक्जाम मिल जानागे तू नो टेलिगर्व चैनल देख से बाके इथे भी अपासारे नू डिकस कर दे रहागे ती और भी बहुत सारे वीडियो तोड़े लेके आमागे ता तुसी इ जो बहुत सारे नुमेरिकल्स बेस्ट रहाएंगे वाक्वी सारे कोंटेंट भी डिसकस करांगे तो बुक्स बारे भी देखांगे अपनी आगली वीडियो दे वेचे केड़े केड़े ने जो अपनों पढ़नी है पेड़ी ने जुरूरी ने मास्टिकेटर दे लाइए ते करो जुरूर चैनल नो सब्सक्राइब करो ते मिल दे आप अपनी नेक्स्ट वीट दे बेचे